लिम्नोलॉजी यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें झीलों का अध्ययन किया जाता है। फिनलैंड विश्व में इसे झीलों का देश कहते हैं। श्रीनगर भारत में इसे झीलों की नगरी कहते हैं क्योंकि यहाँ सर्वाधिक सुंदर झीलें हैं। उदयपुर राजस्थान में इसे झीलों की नगरी कहते हैं। चोलामू झील ऊंचाई अठारह हज़ार फीट यह झील सिक्किम में स्थित है। यह भारत की सबसे ऊँची झील है। यह झील में तीस्ता नदी यह झील से तीस्ता नदी निकलती है। तीस्ता नदी को सिक्किम की जीवन रेखा भी कहते हैं। देवताल झील यह झील उत्तराखंड में स्थित है। यह भारत की दूसरी सबसे ऊँची झील है। उलर झील यह झील श्रीनगर जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। इस झील में झेलम नदी का पानी आता है। झेलम नदी पर जम्मू कश्मीर की में प्रसिद्ध तुलबुल परियोजना चल रही है। चिल्का झील क्षेत्रफल नौ सौ सोलह किलोमीटर स्क्वायर। यह झील उड़ीसा में स्थित है। यह भारत तथा एशिया की सबसे बड़ी तथा सबसे गहरी गहरी झील है। यह खारे पानी की झील है। यह भारत में सबसे बड़ी लैगून तटीय झील भी है। इस झील के पास नौसेना का प्रशिक्षण केंद्र भी है। लोकटक झील यह झील मणिपुर में स्थित है। यह पूर्वी भारत की सबसे बड़े मीठे पानी की झील है। इस झील में भारत का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। वेम्बनाड झील लंबाई तीन दशमलव दो पाँच किलोमीटर। यह झील वेलिंगटन द्वीप केरल में स्थित है। यह भारत की सबसे लंबी झील है। यह झील भारत में नौकायान प्रतियोगिता के लिए प्रसिद्ध है। लोनार झील यह झील बुल्ढाना जिला महाराष्ट्र में स्थित है। यह भारत की सबसे बड़ी क्रेटर झील है। इस झील के बारे में यह माना जाता है कि इस झील का निर्माण उल्का पिंड से हुआ है। कोलेरू झील यह झील आंध्र प्रदेश में स्थित है। यह भारत तथा एशिया की सर्वाधिक आर्द्रता वाला झील है। डल झील यह झील श्रीनगर जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह भारत की सबसे बड़ी सुंदर झील है। यह भारत की एकमात्र ऐसी झील है जो अक्सर सर्दियों में जम जाती है। इस झील के पास भारत के प्रसिद्ध फूलों के बाग शालीमार बाग तथा निशांत बाग स्थित है। शालीमार बाग एशिया का सबसे बड़ा फूलों का बाग है, जिसका निर्माण शाहजहाँ ने करवाया था। गोविंद सागर झील यह झील हिमाचल प्रदेश में स्थित है। यह भारत की सबसे बड़ी लंबी कृत्रिम झील है। यह झील भाखड़ा बाँध से निकल निकल निकाली गई है।
भाखड़ा बांध सतलज नदी तथा व्यास नदी के ऊपर हिमाचल प्रदेश में स्थित है। यह झील हिमाचल प्रदेश को जल आपूर्ति कराती है। सांभर झील, यह झील राजस्थान में स्थित है। यह भारत में नमक उत्पाद की दृष्टि से सबसे बड़ी झील है, जो भारत के कुल नमक उत्पादन के आठ दशमलव सात प्रतिशत नमक उत्पादित करती है। जयसमंद झील, यह झील उदयपुर राजस्थान में स्थित है। यह भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी मीठे पानी की कृत्रिम झील है। इस झील का निर्माण राजा जय सिंह ने करवाया था। इस झील में गोमती, रूपारेल, झामरी नदियाँ का पानी आता है। इस झील से श्यामापुरा तथा भाट या फिर भट्टा नहरें निकाली गई है। हुसैनागर सा, हुसैन सागर झील, यह झील आंध्र प्रदेश में स्थित है। इस झील के किनारे भारत के जुड़वा शहर हैदराबाद और सिकंदराबाद स्थित है। राज्यवार झीलें चंडीगढ़ सुख सुखना झील, चंडीगढ़ में सुखना झील। उत्तर प्रदेश फुलर झील, गुजरात खारा घोड़ा झील, केरल अष्टमुडी झील, पुलिकट झील, हरियाणा सूरजकुंड झील, दमदमा झील, हिमाचल प्रदेश चंद्रता झील, सूरजता सूरजताल झील, नाको झील, जम्मू कश्मीर में नागिन झील, शेषनाग झील, बेरीनाग झील, अनंतनाग झील, मानस झील। उत्तराखंड में राक्षसताल झील, भीमताल झील, खुर्पताल झील, मालाताल झील, साताल झील। बंदरगाह कांडला जवारीय बंदरगाह अरब सागर गुजरात में स्थित है। कोची सागर अरब सागर केरल में स्थित है। को कोलकाता हुगली नदी पश्चिम बंगाल में स्थित है। चेन्नई कृत्रिम एवं सबसे प्राचीन बंदरगाह बंगाल की खाड़ी तमिलनाडु में स्थित है। तूतीकोरिन बंगाल की खाड़ी तमिलनाडु में स्थित है। एन्नौर बंगाल की खाड़ी तमिलनाडु में स्थित है। न्यू मंगलोर अरब सागर कर्नाटका। न्हावा शेवा सबसे बड़ा बंदरगाह अरब सागर महाराष्ट्र। पारादीप बंगाल की खाड़ी उड़ीसा। मरमगांव गोवा अरब सागर गोवा। मुंबई अरब सागर महाराष्ट्र। विशाखापट्टनम सबसे गहरा एवं प्राकृतिक बंदरगाह बंगाल की खाड़ी आंध्र प्रदेश। पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार। महत्वपूर्ण परियोजनाएँ इडुक्की परियोजना पेरियार नदी पर चल रहा है केरल में। उकाई परियोजना ताप्ती नदी पर चल रहा है गुजरात में। काकड़ापारा परियोजना ताप्ती नदी गुजरात में। कोल डैम परियोजना सतलज नदी हिमाचल प्रदेश। गंगा सागर परियोजना चंबल नदी मध्य प्रदेश। जवाहर सागर परियोजना चंबल नदी राजस्थान।
जयकवाड़ी जयकवाड़ी परियोजना गोदावरी महाराष्ट्र। टिहरी बांध परियोजना भागीरथी नदी नदी उत्तराखंड। तिलैया परियोजना बराकर नदी झारखंड। तुलबुल परियोजना झेलम नदी जम्मू कश्मीर। दुर्गापुर परि बैराज परियोजना दामोदर नदी पश्चिम बंगाल। दुलहस्ती परियोजना चेनाब नदी जम्मू और कश्मीर। नागपुर शक्ति गृह परियोजना महाराष्ट्र। कोराडी नदी कोराडी नदी महाराष्ट्र। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश। नाथपा झाकरी परियोजना सतलज नदी हिमाचल प्रदेश। पंचेत बांध दामोदर नदी झारखंड। पोच पोचमपाद परियोजना कर्नाटका। फरक्का परियोजना गंगा नदी पश्चिम बंगाल। बाण सागर परियोजना सोन नदी मध्य प्रदेश। भाखड़ा नांगल परियोजना सतलज नदी हिमाचल प्रदेश। भीम परियोजना पवना नदी तेलंगाना। माता टीला परियोजना बेतवा नदी उत्तर प्रदेश। रंजीत सागर बांध परियोजना रावी नदी जम्मू कश्मीर। राणा प्रताप सागर परियोजना चंबल नदी राजस्थान। सतलज परियोजना चिनाब नदी जम्मू और कश्मीर। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी गुजरात। हिडकल परियोजना घाट प्रभा परियोजना कर्नाटका। हीराकुंड बांध परियोजना महानदी उड़ीसा। महत्वपूर्ण जल जल संधि। बॉस जल संधि तस्मान सागर एवं दक्षिण सागर को जोड़ती है। सुंडा जल संधि जावा जावा सागर एवं हिंद महासागर को जोड़ती है। टोकरा जल संधि पूर्वी चीन सागर एवं प्रशांत महासागर को जोड़ती है। युकाटन जल संधि मैक्सिको की खाड़ी एवं कैरिबियन सागर को जोड़ती है। ओरंटो जल संधि एड्रियाटिक सागर एवं आयोनियन सागर को जोड़ती है। नॉर्थ चैनल जल संधि आयरिश सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। हार्मुज जल संधि फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है। टॉरस जल संधि आरफुरा सागर और एजियन सागर को जोड़ती है। डार्डन जल संधि डार्डनलीज जल संधि मारमरा सागर एवं एजियन सागर को जोड़ती है। बास्फोरस जल संधि काला सागर एवं मरमरा जल सागर को जोड़ती है। मकसार जल संधि जावा सागर और सेलेबीज सागर को जोड़ती है। बकल मंडवेडेव जल संधि लाल सागर एवं अरब सागर को जोड़ती है। मलक्का जल संधि अंडमान सागर और दक्षिण सागर को जोड़ती है। पाक जल संधि अंडमान सागर और दक्षिण सागर को जोड़ती है।
लुजोन जल संधि दक्षिण चीन एवं फिलीपींस सागर को जोड़ती है। बेरिंग जल संधि बेरिंग सागर और चुक्ची जल सागर को जोड़ती है। डेविस जल संधि बेफिन खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। डेनमार्क जल संधि उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर को जोड़ती है। डोवर जल संधि इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जोड़ती है। हडसन जल संधि हडसन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। जिब्राल्टर जल संधि भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। कोरिया जल संधि जापान सागर एवं पूर्वी चीन सागर को जोड़ती है। मैगेलन जल संधि प्रशांत महासागर एवं दक्षिणी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। धन्यवाद।